Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर के लिए एक बहुत ही स्पेशल recipe जिसमें स्वाद है और बहुत सारा सेहत है। ये स्वाद और सेहत का खजाना है दोस्तों, इसे बनाना बहुत आसान है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक और गेहूँ के आटे का हलवा। इसे खाकर यकीन मानिए दोस्तों, ये आपको ऐसा लगेगा जैसे आप कोई बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई खा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है करीब 50 ग्राम अदरक, अच्छी तरीके से साफ कर लिया है। उसके बाद इस अदरक को मिक्सी के में, मिक्सी के जार में डालकर हम इसे एक बार चलाएँगे और इसका एक अच्छा सा बिना पानी के इसका एक पेस्ट बना के रेडी करेंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने कैसा पेस्ट बनाया है। आप देख सकते हैं बिना पानी के जब आप अदरक को पीसेंगे तो वो कुछ इस तरीके का बनके रेडी होगा। ध्यान रखें कि इसमें बिल्कुल भी बड़े टुकड़े ना रहें, क्योंकि बड़े टुकड़े जो हैं वो हमारी recipe के स्वाद को खराब कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है करीब एक चौथाई कप देसी घी, यानी कि बड़े बड़े चम्मच का चार देसी घी। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है गेहूँ का आटा, एक बड़ा कप भर के गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहें तो एक से डेढ़ कप गेहूँ का आटा यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरीके से गेहूँ के आटे को आप देसी घी में भून लें। ये देखिए, गेहूँ के आटे का जो कलर है वो एकदम से इस कलर का हो जाएगा, ऐसा लगेगा आप जैसे मावे का पेड़ा बना रहे हैं। एकदम इस तरीके से आपको इसे भून के रेडी कर लेना। आप देख सकते हैं कि जो आटा है उसने एकदम बॉटम छोड़ दिया है। तो इस तरीके से जो हमने आटा भून के रेडी किया है उसे एक अलग बोल में आप निकाल लें और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दें। और यहाँ पे अब आगे की तैयारी में मैंने यहाँ पे लिया है तीन मीडियम साइज के गुड़ के बॉल्स। आप इसको चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं या फिर आप इसे नाइफ की हेल्प से ऐसे थोड़ा थोड़ा स्क्रैच कर लीजिए, क्योंकि कद्दूकस करने में काफी मेहनत लगती है। आप चाहें तो यहाँ पे jaggery पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। यदि आप jaggery पाउडर का यूज कर रहे हैं तो करीब ढाई कप हमें यहाँ पे jaggery पाउडर यूज करना है। तो ये देखिए, हमने जो गुड़ के स्क्रैचेस रेडी किए थे वो रेडी हो गए हैं। ऐसा कर लेने से हमारी जो recipe है वो काफी क्विकली बन जाती है। तो गुड़ के स्क्रैचेस रेडी करके उसे रख दीजिए किनारे। एक बार फिर से पैन में डालिए एक बड़ा चम्मच देसी घी। और देसी घी डालने के बाद हमने जो अदरक डाला था हम इसमें इसमें अच्छी तरीके से भून के रेडी कर लेंगे। ऐसा कर लेने से अदरक में थोड़ा सा क्रंच आ जाता है, साथ ही साथ अदरक की जो कड़वापन है वो काफी कम हो जाती है। यदि आप डायरेक्टली चाहें तो अदरक को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली यूज करने से जो अदरक है वो का, उसका जो कड़वापन है वो काफी ज्यादा बना रहता है। तो मैं यहाँ पे जो देसी घी के थोड़ा सा गर्म होने का वेट कर रही हूँ। तो दोस्तों, घी हो गई है गर्म। हम यहाँ पे जो हमने मिक्सी में रेडी किया था ना अदरक का पेस्ट, उसे यहाँ पे डाल देंगे। इसे ध्यान रखें मीडियम फ्लेम पे इसे भूनें, ये बहुत जल्दी भून के रेडी हो जाता है।
तो जब आप इसे भूनेंगे ना तो देखेंगे कि एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया और ये भी ऐसे हलवे जैसा सिमट गया है। अच्छी तरीके से इसे भुना जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ऐसा करते हुए आप इसे अच्छी तरीके से भून लें। मीडियम फ्लेम पे करीब चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे भूनने में। ये बहुत ही जल्दी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाता है तो आप इसे ऐसे लगातार स्पैचुला की हेल्प से लगातार चलाते हुए अच्छी तरीके से भूनें, जिससे कि हर एक साइड अच्छी तरीके से भून जाए और उसका कड़वापन चला जाए। ऐसे करके यदि आप अदरक का हलवा बनाएँगे तो यकीन मानिए दोस्तों, आपको ऐसा लगेगा जैसे आप कोई बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई खा रहे हैं, ये अदरक का हलवा है ही नहीं। तो चलिए अदरक भून के रेडी हो गई है और यहाँ जो हमने गुड़ के स्क्रैचेस रेडी किए थे, ये देखिए पैन में डालते ही ये पिघलने लगे हैं। तो यहाँ पे यदि आप ढाई कप गुड़ के स्क्रैचेस ले रहे हैं या आपने तीन मीडियम साइज़ के गुड़ के बॉल्स लिए हैं तो उसमें आपको डालना है करीब आप मान के चलिए कि आपको उसमें डालना है करीब एक कप पानी, यानी ढाई कप गुड़ और एक कप पानी। बस जब गुड़ के जो हमारी गुड़ के चाशनी है वो खूब अच्छी तरीके से खौलने लग जाए, करीब एक तार की बन जाए तो यहाँ पे आप इसमें जो आपने अदरक भून के रेडी किया है, वो डाल के इसमें ऐसे डिजोल्व कर लें। उसे डिजोल्व करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अदरवाइज़ वो लम्स के रूप में रह जाएगा, जो कि हलवा का स्वाद बहुत खराब कर सकता है। तो ऐसे एक स्पैचुला की हेल्प से आप उसे ऐसे प्रेस करते करते डिजोल्व कर दें। ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप इसमें ऐड कर दीजिए एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज़ करें, ना फिर या फिर ना यूज़ करें। ये डाल देने से जो हमारा हलवा है उसका स्वाद काफ़ी इन्हांस हो जाता है, बहुत ही अमेजिंग स्वाद लगता है। तो ऐसे इसे लगातार चलाते रहें जिससे कि गुड़ जले नहीं। यहाँ पे आपको एकदम स्लो फ्लेम पे ये पूरी प्रोसेस करनी है जब आप अदरक मिला रहे हो तब। उसके बाद आप फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर दीजिए जिससे कि एक बार फिर से जो हमारा गुड़ है उसमें उबाल आ जाए। ये देखिए गुड़ में जब उबाल आ जाए तो यहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा सा करते हुए जो आटा हमने भून के रेडी किया था ना, बस यहाँ पे आप उसमें थोड़ा थोड़ा डालते हुए ऐसे डिजोल्व करें। ध्यान रखें एक साथ ना डालें क्योंकि एक साथ डालने से वो डिजोल्व नहीं होगा और बहुत सारा आटे का लम्स बन जाएगा। तो ऐसे करते हुए आप ऐसे स्पैचुला की हेल्प से इसे लगातार डिजोल्व कर लें। दोस्तों यकीन मानिए ये रेसिपी इतनी स्वादिष्ट बनती है, इतनी स्वादिष्ट बनती है कि आपको अंदाजा भी नहीं लग सकता है कि ये स्वाद और सेहत से भरपूर रेसिपी जस्ट घर में बनाया हुआ एक आटे का हलवा है। आपको ऐसा लगेगा जैसे मार्केट से लाई गई कोई कैरामलाइज्ड स्वीट है ये, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से जो हमारा मिक्सचर है वो डिजोल्व हो गया है और जो हमारा हलवा है एकदम बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही yummy, इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छा है। तो हलवे ने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। इसे लगातार इस तरीके से चलाते रहें। आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये रेडी हो गया है, लेकिन इसे हमें अभी और पकाना है क्योंकि जो अदरक है वो आटे के साथ अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, थोड़ा सा गुड़ का कैरामलाइज स्वाद इसमें आ जाए तो इसका स्वाद जो है बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये किस तरीके से एकदम पैन छोड़ चुका है, ये घी रिलीज कर रहा है।
बहुत ही स्वादिष्ट लगता है दोस्तों, यकीन मानिए आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ। और यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट यानी कि पिस्ता और काजू। आप चाहें तो और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन और ऑन द अदर हैंड आप चाहें तो all together dry fruits skip भी कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल स्टेप है। सारे ड्राई फ्रूट्स को एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। आप चाहें तो पहले से ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा देसी घी में फ्राई कर लें। ऐसा करने से हलवे हलवे का स्वाद और साथ ही साथ जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनका स्वाद काफ़ी सौंधा सा हो जाता है। और वैसे आप चाहें तो बिना भुने भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम अभी हलवे को और भी पकाने वाले हैं। तो घी में यहाँ पे भी ड्राई फ्रूट्स थोड़े से अपनी अच्छी तरीके से रोस्ट हो जाते हैं। तो ये देखिए, हलवा जो है वो कितना डिलीशियस दिख रहा है। इसमें लगातार घी में भुन रहा है और कलर इसका काफ़ी डार्क चॉकलेटी जैसा हो गया है। तो लीजिए दोस्तों, एकदम हलवा बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही स्वाद और सेहत से भरपूर गेहूँ के आटे का बना हुआ हलवा। यकीन मानिए दोस्तों, आप सिर्फ़ एक चम्मच हर दिन खाएँगे तो आपके पूरे सर्दियों में किसी अन्य चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी और स्वेटर शॉल तो आप उतार ही फेंकेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है और आपके घर में छोटे बच्चे भी इसे बहुत ही स्वाद से खाएँगे। इसमें अदरक का कड़वापन बिल्कुल भी नहीं है और इसमें बहुत ही अच्छा सा yummy स्वाद आता है। कैरेमलाइज्ड गुड़ का, देसी घी में कैरेमलाइज्ड गुड़ जो है उसका स्वाद बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार हलवे को ज़रूर बना के देखें। और सर्दियों की तो जान है, एकदम संजीवनी है ये रेसिपी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद यदि आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है दोस्तों तो मेक श्योर करें कि आपने मेरे चैनल में लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दिया है और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ऐसा करने से क्या होगा कि जब भी मेरे चैनल पे कोई भी नई वीडियो आएगी तो आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में।